सब्सक्राइबर का एक डाउट है कि जैसे हमने कोड पुस किया है तो लेटेस्ट वाला तो कोड हमारा पुस हो गया है लेकिन क्या पुराना वाला कोड रहेगा या चला जाएगा वैसे ही तो देखिए मैं आपको डेमॉस्टरेट करता हूँ सामने यह मेरा इंडेक्स.html है इसके अंदर एक कोड भी पड़ा हुआ है मैं बैक करता हूँ इसको यहाँ पे देख लो आप फिर आप देखो कि मैंने उस इंडेक्स.html को मैंने यहाँ पे ओपन कर लिया है अब मैं क्या करूँगा इसके सामने ऐसे कर दूँगा या चलो इसको मैं डिलीट करके ऐसे कर दे रहा हूँ समझ रहे हैं आप यह मेरा कोड पहले था इसको डिलीट मैं करूंगा इतना कोड पहले था आप जान रहे हो अब नया कोड इसमें मैंने कुछ लिखा इसको कर देता हूं सेब और फिर मैं ओपन करता हूं गिट गिट वैस ओपन किया अब फिर आप देखना गिट एड किया मैं एड के बाद डॉट लाया के डिट एड हो गया अब फिर मैं करता हूं कमिट गिट लिखना पड़ेगा गिट कमिट हाइफन एम इस्पेस नियू सी याचे एन्जी इस्चेंज डवर कोट एंटर अब मैं क्या करूंगा गिट पुस ओरीजिन मार्श्टर पुस कर दिया कूर पुस हो गया अब आप देखो यहां पर अब मैं इसको जो है रिलोड मारता हूं तो देखो आप इंडेक्स पर अब मैं जाता हूं तो हमारा नया कोड आया हुआ है अगर यहां तक का कोड हमें सिर्फ चाहिए यह वाला नहीं चाहिए सिर्फ इतना हमें कोड चाहिए तो यह पुराना कोड होगा लेकिन टोटल इतना कोड है मतलब हमारे पास नया कोड है मतलब पुराना डिलीट हो गया हमारा अब जैसे हिस्ट्री में आप जाब ना थोड़ा तो यह देखो न्यू चेंजेस इस पर मैं क्लिक कर देता हूँ तो यहां देखो पता चल रहा है कि यह पुराना वाला इतना कोड है हिस्ट्री में दिखा रहा है और यह चीज़ें है माइनस प्लस यहां से छोड़िये मैं बैक करता हूँ और बैक करता हूँ और फिर और बैक करता हूँ मैं आ जाता हूँ यहां पर अब न्यू चेंजेस पर आप क्लिक करो कमिट मेसेजेस पर तो अब आप यहाँ देखो history दिखा रहा है कुछ हैलो है फिर ऐसा फिर ऐसा यह history आपके सामने आया हुआ है लेकिन समस्य यह है हमारे पास कि हमारा पुराना code जो हम maintain नहीं कर सके नया code हमारे पास आ गया जैसे मैं इस पर click करूँगा तो हमारे पास नया code आ चुगा है पुराना code हमारा गया भूब है तो अब जैसे आपका question यह होगा कि पुराना code और नया code मेरे को दोनों maintain करके रखना है पुराना code हमारा version 1 था और नया code हमारा version 2 है तो तो दोनों को maintain हम कर सकते हैं लेकिन कैसे करेंगे तो देखो यहाँ बे version को maintain करने के लिए tag का इस्तेमाल हम करते हैं तो tag तो मैंने अभी tag का use करेंगे तो maintain हो जागा तो नों code maintain होगा लेकिन मैंने अभी tag मैंने अभी branch ही नहीं बता है तो tag दूर है, तो थोड़ा इंतियार करिए, तेनचार वीडियो के बाद टैग हम पढ़ेंगे जो हैं, तो उसमें हम सीखेंगे कि पूराना pacote को भी maintain करना है और नय अगे pacote भी maintain करना है, तो कैसे maintain करेंगे अभी क्लिए इतना ही मिलते हैं फिर कभी